आजकल का लाइफस्टाइल जिस तरह से हो गया है, भागना, दौड़ना, खाना पीना, लोगों का मतलब लोगों के पास टाइम ही नहीं है। बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल हो गया है सभी का। इन सबको देखते हुए अंदर कहीं ना कहीं एक बात तो पक्की है कि जो भी चल रहा है वो ठीक नहीं चल रहा है, लेकिन हमें अपने आप को रिदम में रखना होगा, हेल्दी रखना होगा। इसीलिए हर कोई हेल्थ कॉन्शियस हो रहा है और हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए जो अवेयरनेस इंक्रीज़ हुई है उसने ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स की डिमांड्स को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया है, जिससे इसकी डोमेस्टिक डिमांड्स और इन्वेस्टर्स दोनों में ही रैपिड ग्रोथ नज़र आने लगी है। organicfarming कितनी फ़ायदेमंद होती है शायद आप सब तो ये जानते ही हैं। और लॉकडाउन के बाद, मतलब जब से कोरोना, लॉकडाउन, ये सारे सिचुएशंस जब से इन्वॉल्व हुए हैं, उसके बाद से तो बहुत ज़्यादा लोग मतलब बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स प्रेफर करने लगे हैं। फिर भी आपको बता देते हैं कि ये organicfarming हमारे हेल्थ के लिए और हमारे वातावरण के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। इस तरह की फार्मिंग एग्रीकल्चरल साइकिल को इम्प्रूव करती है। पेस्टिसाइड्स और अदर साइड्स के फर्टिलाइज़र्स को और अदर फॉरेन फर्टिलाइज़र्स के इम्पोर्ट, उसके इम्पोर्ट को काफ़ी हद तक ये रिड्यूस कर चुका है और एम्प्लॉयमेंट को भी इंक्रीज़ किया है। और इस बात की भी श्योरिटी हो गई है कि organic products means organic products की इंडस्ट्रीज़ का जो फ्यूचर है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट है। ऐसे में सबसे पहले तो आप खुश हो सकते हैं कि हम हम अपने हेल्थ को लेकर के सही ट्रैक पर आ रहे हैं, धीरे धीरे ही सही। और फिर आप इस organicfarming business के ज़रिए अपने प्रॉफिट्स के बारे में भी सोच सकते हैं। और अगर आप organicfarming में इंटरेस्ट रखते हैं और लोगों को बेस्ट हेल्थ प्रोडक्ट्स ऑफर करते हुए ग्रो भी करना चाहते हैं तो आप organicfarming business आइडियाज़ के बारे में सोच सकते हैं। और इसके बारे में डिटेल जानकारी तो आज आपको इस वीडियो में मिल ही जाएगी। तो अगले कुछ मिनट इन्वेस्ट कीजिए इस वीडियो पर। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि organicfarming, organicfarming आखिर होती क्या है। तो दोस्तों, organicfarming फार्मिंग का एक ऐसा टाइप है जिसमें ऑर्गेनिक यानी कि जैविक खाद और नेचुरल पेस्टिसाइड्स का यूज़ किया जाता है।
ना कि केमिकल्स का। और इस फार्मिंग में फसल की उपज बढ़ाने के लिए किसी भी तरह का जेनेटिक मॉडिफिकेशन भी नहीं नहीं किया जाता है। ये एक ऐसा एग्रीकल्चरल प्रोसेस है जिसमें केमिकल पेस्टिसाइड्स और और सिंथेटिक फर्टिलाइज़र्स के जगह एनिमल एंड प्लांट वेस्ट से बने बायोलॉजिकल फर्टिलाइज़र्स और पेस्ट कंट्रोल यूज़ किए जाते हैं। ये फार्मिंग का एक न्यू सिस्टम है जो इकोलॉजिकल बैलेंस को रिपेयर, मेंटेन और और इम्प्रूव करता है। organicfarming एनवायरनमेंट फ्रेंडली और न्यूट्रिशनल तो होते ही है, साथ ही इसमें इन्वेस्टमेंट पर अच्छे रिटर्न्स भी मिलते हैं। यानी ये हर तरह से हमारे लिए फ़ायदे का बिजनेस आइडिया है। और अब organicfarming क्या होती है ये जानने के बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे ये जानते हैं कि organicfarming business शुरू करने के लिए इम्पॉर्टेंट स्टेप्स कौन-कौन से हैं। तो स्टेप नंबर वन यानी कि नंबर एक है, सबसे पहले organicfarming के बेसिक्स को आप लर्न करें। इस बिज़नेस को शुरू करने से पहले आपको organicfarming के बेसिक्स को जानना चाहिए। इसके लिए आप वीडियोस, ट्यूटोरियल्स और ऑनलाइन ऑनलाइन काफ़ी प्लेटफॉर्म्स है उसकी हेल्प आप ले सकते हैं। ऐसा करने से आप फार्मिंग के इस नेचुरल तरीके के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान सकेंगे और ऐसे फार्मर्स और बिजनेसमैन से आसानी से इंटरेक्ट कर पाएंगे जो जो आपके इस नज़दीकी एरिया में एक्टिव है। इसलिए इस बिज़नेस के बारे में सोचने से पहले बेसिक बेसिक डाउट, बेसिक जानकारी ज़रूर क्लियर करें। जैसे कि organicfarming के कई सारे मेथड्स होते हैं like biodynamics, homa farming, weed and pest management और polycropping and and crop diversity, microbe culturing, soil conservation with water harvesting. तो आपको इन सभी के बारे में अच्छी नॉलेज होनी चाहिए और इसके लिए बेस्ट मेथड कौन सा होगा ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अब आगे स्टेप नंबर दो पर पहुंचते हैं। नंबर दो पर है बिजनेस प्लान के बारे में एक मतलब कुछ प्लान एक होता है ना, वो प्रिपेयर करें। ऑर्गेनिक फार्म के बेसिक समझ लेने के बाद आप मीन्स आपको इस बिज़नेस के बारे में काफ़ी कुछ पता चल जाएगा और एक बिज़नेस प्लान तैयार करना आपके लिए बिल्कुल आसान हो जाएगा। और ये तो आप जानते ही हैं कि बिज़नेस करना है तो सबसे पहले क्लियर बिज़नेस प्लान होना कितना ज़रूरी है। इसलिए इस बिज़नेस की ज़रूरतों को ध्यान में रखकर प्लान तैयार करें।
जिसमें ये सारे पॉइंट्स ज़रूर से इंक्लूड होंगे। आपके goals, vision of your business, variety of organic products etcetera. अगर ये सब ग्रो करने का आपका प्लान है, इस सेक्टर में होने वाले कंपटीशन को हैंडल करने की strategy, required investments, detailed business proposal etcetera. Number three पर आता है चूज़ द राइट पॉइंट. सही पॉइंट चूज़ करें। किसी भी बिजनेस में सक्सेस के आ, मतलब उसके साइट का मीन्स सक्सेस में उसके साइट का बहुत बड़ा हाथ होता है। और एक ऑर्गेनिक फार्म की लोकेशन अक्सर एक, एक ये डिसाइड करती है कि ये वेंचर कितना सक्सेसफुल होगा। इसलिए ऑर्गेनिक फार्म साइट्स के बारे में आप ये ज़रूर से पता कर लें कि वहाँ क्लीन वाटर सोर्स तो है ना, जो साइट्स के साइट्स के नज़दीक में हो। फार्म की मार्केट से दूरी भी कम हो ताकि इजी ट्रांसपोर्ट हो सके। आप क्या ग्रो करने वाले हैं ये डिसाइड करते समय आपको साइट मीन्स आपको साइट के जो सॉइल है, सॉइल कंडीशन के बारे में आपको पूरी पूरी जानकारी आपको लेनी होगी कि वो सॉइल जो हम जो भी हम मतलब प्रोडक्ट्स के लिए वो सॉइल यूज़फुल है कि नहीं है, तो इसकी पूरी आपको जानकारी लेनी होगी। सॉइल का पीएच पीएच लेवल क्या है, सॉइल क्वालिटी कैसी है, और इसके अलावा आपको अदर रिसोर्सेज के बारे में भी पूरी जानकारी लेनी होगी, जैसे कि वेदर कंडीशन, वेदर सीजनल है या एक्सट्रीम है, ऑर्गेनिक प्रोडक्शन के लिए वो वेदर कंडीशन जो है वो सूटेबल है या नहीं। ऐसे सारे ज़रूरी कंडीशंस के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। इस बिज़नेस के लिए एरिया आपके बिज़नेस के स्केल पर डिपेंड करेगा, जो जो पाँच एकड़ लैंड भी हो सकता है और दस एकड़ भी। अब नंबर चार पे आता है अपने बिज़नेस के लिए लाइसेंस लीजिए। आपको इन लाइसेंसेस की ज़रूरत पड़ेगी, जैसे कि GST registration, micro small and medium enterprises development यानी MSME registration, food safety and standard authority of India यानी कि FSSAI registration. F S S A I के बारे में अगर आपको ज़्यादा डिटेल चाहिए तो मैंने उसके बारे में भी एक वीडियो डाला है, तो आप वो भी देख सकते हैं। एन पी ओ पी यानी कि national programme for organic production का organic farming certificate. Organic farming शुरू करने के लिए आपको गवर्नमेंट एड भी मिल सकते हैं, जैसे कि नाबार्ड यानी कि national bank of agricultural and rural development. इस तरह की फार्मिंग के लिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट सब्सिडीज ऑफर करता है, जो pesticides units and biological fertilizers purchase करने के लिए 25% होती है। वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स की organicfarming के लिए 33% सब्सिडी ऑफ़र होती है और आप चाहें तो क्रेडिट क्रेडिट लिंक सब्सिडी का बेनिफिट भी ले सकते हैं। नंबर पाँच पे है इन्वेस्टमेंट का एस्टिमेट लगाइए। अब अगर आप ये जानना चाहते हैं कि इनिशियल लेवल पर organicfarming की जो बिज़नेस है वो सेटअप करने के लिए कितने कितने अमाउंट की ज़रूरत होती है तो ये इनिशियल फाइनेंस पाँच से दस लाख के बीच होगा, जिसमें आपकी Buisness buisness plan और प्रोडक्शन लेवल के अकॉर्डिंग वेरिएशन मिलेगा। नंबर छः पर है टारगेट क्लाइंट्स पर फोकस करें। बिज़नेस सेटअप करने के बाद आपको टारगेट क्लाइंट्स पर फोकस करना होगा और इस बिज़नेस के लिए इन सारे क्लाइंट्स पर आपको फोकस करना चाहिए। आपको बता रही हूँ कि ऐसे ऐसे क्लाइंट्स पर आपको फोकस करना चाहिए, वो है हाँ तो जिन पर आपको फोकस करना चाहिए टारगेट के लिए वो है होटल और कमर्शियल एंट्रीज, होटल्स और कमर्शियल एंट्रीज, फार्मर्स के markets, coffee cafes, retail grocery outlets etcetera. Target clients पर फोकस करने के साथ आप ब्रांड बिल्डिंग के लिए ई कॉमर्स का यूज़ कर सकते हैं और डिजिटल मार्केटिंग के ज़रिए लॉयल क्लाइंट्स बना सकते हैं जो जो कि आपके बिजनेस के ग्रोथ में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देंगे। नंबर सात पर है रॉ मटेरियल इक्विपमेंट परचेज करें। organicfarming के लिए आपको ऐसे रॉ मटेरियल्स की भी ज़रूरत होगी। For example ground water, extracts of neem seeds, neem oil, milk honey, manure, cow oil और कुछ ऐसे वेपन्स भी, सॉरी मैंने काउ ऑयल बोला, काउ यूरिन और कुछ ऐसे वेपन्स भी चाहिए होंगे जैसे कि ट्रैक्टर्स, कल्टीवेटर्स जिनमें रोटेटिंग नाइफ्स इंक्लूड हो, ऑटोमेटेड और कंबाइंड कल्टीवेटर्स एक्सेट्रा। नंबर आठ पे है स्टाफ हायर करें। जहाँ तक स्टाफ की बात है तो कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा पाँच वर्कर्स की आपको ज़रूरत होगी जो सही इक्विपमेंट्स और मशीन्स का यूज़ करना जानते हों। उन्हें सारी ज़रूरती प्रिकॉशंस और सेफ्टी सेफ्टी मेजर्स की नॉलेज होना भी ज़रूरी होगा। इतना सब कुछ कर लेने के बाद, यानी कि इन आठ स्टेप्स को पूरा कर लेने के बाद आप organicfarming का बिज़नेस तो शुरू कर ही लेंगे, लेकिन आपको पेशेंस से काम लेना भी आना ही चाहिए। क्योंकि अगर आप ये सोचते हैं कि आपको ऑर्गेनिक फ्रूट्स और वेजिटेबल्स रातों रात मिल जाएं, तो भाई ऐसा नहीं होने वाला है। ऑर्गेनिक क्रॉप्स ग्रो करना एक स्लो प्रोसेस है जिसके प्रोडक्ट्स तो बहुत ही अच्छे होते हैं, रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है, लेकिन उन्हें पेशेंस के बिना हासिल नहीं किया जा सकेगा। इसलिए इस बिज़नेस में आपका पेशेंस रखना और परसिस्टेंट बने रहना बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपने इस organicfarming business के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल नॉलेज लें सूटेबल क्रॉप के अकॉर्डिंग पूरी मतलब पूरी और अच्छी क्लियर एक स्ट्रेटजी बनाइए और फिर एक ऐसे बिज़नेस को शुरू कर लीजिए जो ना केवल आपको प्रॉफिट देगा, बल्कि आपके कंट्री की हेल्थ को और इकोसिस्टम को भी बहुत ही बेहतर बनाने में कंट्रीब्यूट करेगा। और इसका सेटिस्फेक्शन भी आपको ज़रूर से मिलेगा जो लगातार लगातार मेहनत करने के लिए हमेशा हमेशा आपको इनकरेज करेगा। इसीलिए हमेशा मोटिवेट रहिए, आगे बढ़िए और और इस बिज़नेस आइडिया को एग्जीक्यूट करने के बारे में अभी से सोचना शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों, ये जानकारी, ये रिसर्च आपको कैसे लगी कमेंट सेक्शन पे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। organicfarming से रिलेटेड कोई भी आपका सवाल है, कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन पर ज़रूर लिख कर बताइए। हम कोशिश करेंगे आपके हर सवालों का जवाब देने का, आपके हर डाउट को क्लियर करने का। और दोस्तों, वीडियो को लाइक अगर ऑलरेडी कर ही दिया है तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जितने भी नए लोगों ने मेरे इस चैनल को ज्वाइन किया है या देखा है तो मोस्ट वेलकम है। और मैं भी कोशिश करूँगी कि इस तरह के नॉलेजेबल वीडियोस और कंटेंट्स आपको मुझसे मिलते रहे। तो चलिए अब रखिए दोस्तों अपना बहुत सारा ख्याल, फिर हम मिलेंगे कुछ बहुत ही बेहतरीन कंटेंट्स के साथ only on T K quick support पर। Till then bye bye, take care.